नमस्कार, सुप्रभात देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूँ शिखा सरोज सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं जहाँ देशवासियों को ईद की बधाई है। देश भर में आज ईद का त्योहार मनाया जा रहा है। आपको बता दें, इसको लेकर पीएम मोदी ने ईद की बधाई दी है और सीएम नीतीश कुमार सहित दिग्गजों ने भी देशवासियों को ईद के खास मौके पर बधाई दी है। ये बड़ी जानकारी आप तक पहुँचा रहे हैं जहाँ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सीएम नीतीश कुमार सहित दिग्गजों ने देशवासियों को ईद के खास पर्व को लेकर, मौके को लेकर बधाई दी है। तो देशवासियों को ईद की बधाई है और देश भर में इस त्योहार को लेकर रौनक देखी जा रही है, खुशियाँ देखी जा रही है और इसी को लेकर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी देशवासियों को ईद की बधाई दी है। तो वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सहित सभी दिग्गजों ने देशवासियों को इस खास पर्व को लेकर बधाई दी है, शुभकामनाएँ दी हैं। तो देश भर में आज ईद पर्व की धूम देखी जा रही है। आज देश भर में ईद का त्योहार मनाया जा रहा है। इसको लेकर देश भर में खुशियाँ देखी जा रही है और इसी को लेकर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो या बिहार के सीएम नीतीश कुमार या उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ, तमाम दिग्गजों ने देशवासियों को इस खास मौके पर बधाई दी है, शुभकामनाएँ दी हैं। तो देश भर में आज ईद को लेकर खुशियाँ देखी जा रही हैं। चाँद का दीदार हुआ है, जिसके बाद ईद की त्योहार की धूम देश भर में देखी जा रही है। तो पीएम मोदी ने ईद की बधाई दी है और साथ ही सीएम नीतीश कुमार ने देशवासियों को ईद की शुभकामनाएँ दी हैं और इसी के साथ तमाम दिग्गज नेताओं ने देश की जनता को ईद की बधाई दी है, शुभकामनाएँ दी हैं। तो चाँद का दीदार हो गया है, इसके बाद देश भर में ईद की धूम देखी जा रही है और ऐसे में देश भर में ईद का माहौल है, खुशियाँ बांटी जा रही हैं और गले मिलकर एक दूसरे को ईद की बधाई दी जा रही है। और इसी को लेकर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी देश की जनता को ईद की बधाई दी है। वहीं दूसरी ओर सीएम नीतीश कुमार हों या सीएम योगी आदित्यनाथ, तमाम दिग्गज नेताओं ने देश की जनता को ईद के मौके पर खास बधाई दी है, शुभकामनाएँ दी हैं।
और इसी पर और ज्यादा जानकारी लिए गौतम हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। देखिए गौतम, चांद का दीदार हो गया है और देश भर में आज ईद का माहौल देखने को मिल रहा है, वहां पर फिलहाल क्या तस्वीरें देखने को मिल रही हैं ईद को लेकर?
और देखिए, जो कहा जा सकता है कि रमजान को लेकर जो कहा जाता है कि जो ईद को लेकर जो एक खास दिन आज माना जाता है, आज ईद की नमाज को अदाई की जाएगी। और देखिए तमाम ये जो गांधी मैदान का ये जो परिसर है, यहाँ पर नमाज अदा करने वाले नमाजियों का आना शुरू हो चुका है। आठ बजे जो है ये ईद की नमाज जो है वो अदा की जाएगी। और यहाँ पर जो कहा जा सकता है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हर साल यहाँ पर पहुँचते हैं, यहाँ पर ईद की नमाज को अदायगी की जाती है और बहुत ही खास दिन आज माना जाता है। जो एक महीने का जो कहा जा सकता है आ, आ, जो समय जो पूरा बीता उसमें आज क्या कुछ खास होता है, कुछ हमारे साथ भाईजान भाई आ, आज पूरा ये जो महीना जो होता है बहुत ही इबादत का महीना, बहुत ही कठिन महीना होता है, जहां पे आप लोग को उपवास रख के, फास्टिंग रख के पूरा ये दिन बिताना पड़ता है और आज ईद की नमाज है, कितना सर खास होता है?
जी।
ये हम लोग के लिए बहुत बड़ी त्यौहार है कि मुसलमानों में सिर्फ दो त्यौहार मनाया जाता है, एक ईद उल फित्र और दूसरा बकरा ईद, जिसको ईद उल अज़हा भी कहा जाता है। और ये समझ लीजिए रमज़ान के मौके पर एक तोहफे के तौर पे जो मुसलमानों को दिया गया कि खुशी मनाएं। ये पूरे पूरे एक महीने जो रमज़ान में आपने रोज़ा रखा, अल्लाह की इबादत की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी की, उनके अच्छे बातों को पर अमल किया, उसी का ये समझो कि एक तरह से बदला है, खुशी है और कोई बात नहीं है।
बहुत ही गर्मी का दिन होता है, बहुत कठिन माना जाता है, दिन भर फास्ट में रहना होता है, तो एक लगता है कि कुछ ऐसा ये
देखिए हम लोग का जो इस्लाम धर्म है, जो इसका जो कानून जो बन चुका है वो अटल है, उसमें मतलब कोई कोताही नहीं, या धूप हो, बारिश हो या तूफान हो, उससे कोई मतलब नहीं है। अगर ऊपर वाले ने ये एक महीना रमज़ान का महीना जो है वो फास्टिंग का महीना मतलब बता दिया गया है, अट्ठाईस दिन, उनतीस दिन या तीस दिन, इसको आपको हर हाल में रखना है, किसी भी हालत में इसको माफ़ नहीं है।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी आज आप लोग के साथ हर साल की तरह इस साल भी शामिल होने जा रहे हैं। एक खास उनका एक विशेष प्रेम होता है आप लोग से, तो यहाँ पे जरूर आते हैं, इस बार भी आ रहे हैं, तो क्या कहिएगा?
स्वागत है हमारे बिहार शरीफ, बिहार के मुख्यमंत्री, हम, हम लोग के भी मुख्यमंत्री हैं, तो हम उनका स्वागत करते हैं, welcome करते हैं, आए हमारे साथ बैठे, मिले जुले, बात करें, एकदम हम लोग भी उनको स्वागत welcome करते हैं।
Patna के गांधी मैदान को सजा कर तैयार रखा गया है, आप लोग की खास व्यवस्था की गई है, तैयारी कैसी लगी रही?
बहुत अच्छा है, सरकार के तरफ से बहुत अच्छा गया, मतलब मुसलमानों के लिए बहुत अच्छा यहाँ पे व्यवस्था किया गया है। आप देख लीजिए यहाँ पे सिस्टम, सिक्योरिटी, हर एक चीज़ फैसिलिटी यहाँ पे मतलब कि दिया गया है, कोई मतलब कि शिकवा गिला नहीं है हमारे मुख्यमंत्री से, हम लोग खुश हैं।
Thank you sir.
चलिए देखिए, जो ईद की नमाज अदा करने के लिए जो मुसलमान भाई पहुंच रहे हैं, उनकी एक भीड़ जो आप देख सकते हैं, पीछे भी भीड़ है।
जी
और देखिए जिला प्रशासन Patna के तरफ से एक विशेष व्यवस्था की जाती है, गांधी मैदान को सजाया जाता है और तमाम मुसलमान भाइयों के लिए जो देखिए एक पूरा ये साफ सफाई के साथ जो है पूरा जो एक सुंदर एक पूरे इस गांधी मैदान के आधे हिस्से को जो तैयार किया जाता है ताकि वो नमाज अदा करें। और यहाँ पर जो कहा जा सकता है कि उनकी जो नमाज अदाई की जो समय आठ बजे का है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी पहुंचेंगे। मुख्य शरीयत जो है इमारत शरिया के, वो यहाँ पर आकर जो है उनके तरफ से जो है ये पूरा नमाज की अदायगी जो है होती है होती है। आगे लोगों को बैठने का इसलिए होता है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लोगों से मिलते भी हैं, लोगों की शुक्रिया अदा भी करते हैं और लोगों का धन्यवाद भी स्वीकार करते हैं। तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का एक विशेष जो कहा जा सकता है कि यहाँ पर इनसे जो प्रेम है वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस बार भी यहाँ पर पहुंचेंगे और आठ बजे का समय जो है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जो है यहाँ पर आने का है। जिला प्रशासन की तरफ से अपनी तैयारी की गई है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, देखिए मैं कुछ और भी तस्वीर दिखाता हूँ। एक छोटा बच्चा है, बहुत ही आ, सुंदर वेशभूषा में जो है यहाँ पहुंचा है, आ, अपने पिता के साथ, अपने वालिद के साथ यहाँ पहुंचा हुआ है। और लोग आ, यही ईद के दिन होता है जो खास करके तैयारी होती है। एक आज ईद है, आज नमाज अदा करने आए हो आप? ड्रेस बहुत अच्छा लग रहा है, कहाँ कहाँ से लिया आपने? बहुत सुंदर लग रहा है। चलिए अपने आ, पिता के साथ, वालिद के साथ यहाँ पहुंचे हुए हैं, तैयारियां हो रही नमाज अदा करने के लिए जो गांधी मैदान को तैयार किया गया है। खास आज के दिन जो होते हैं नए पोशाक जो होते हैं वो पहन के लोग आते हैं और छोटे-छोटे बच्चे छोटे-छोटे बच्चे भी जो होते हैं वो यहाँ पर पहुँचते हैं और अपने इस नमाज अदायगी की रस्म को वो यहाँ पर देखते हैं, सीखते हैं किस तरह से किया जाता है। आने वाले समय में इनको भी जो है इसी तरह से ये पूरा जो है यहाँ पे इस कार्यक्रम में सम्मिलित होना होता है।
जी
और ये महीने भर का जो कहा जाता है कि ये रमजान का जो महीना होता है वो महीना वो पूरा हो गया और आज जो है कहा जा सकता है कि ईद के नमाज अदा की जाएगी और इसके बाद जो है तमाम जो मुसलमान भाई हैं एक दूसरे को बधाई देंगे, गले मिल के बधाई देंगे, या सेवैयाँ हो या जो पकवान हो।
बिल्कुल बिल्कुल गौतम, आपसे ये भी समझना चाहेंगे कि देखिए किस तरीके से भारी संख्या में जो मुस्लिम हैं वो वहां पहुंचे हुए हैं और चूंकि सीएम नीतीश कुमार खुद इस कार्यक्रम में शामिल होने आ रहे हैं, इस त्योहार को लेकर इनसे इनको बधाइयां देने आ रहे हैं, तो सुरक्षा के लिहाज से क्या कुछ पुख्ता इंतजाम किए गए हैं वहां पर?
देखिए एक बड़ी जिम्मेवारी होती है क्योंकि यहाँ पर जो गांधी मैदान को तैयार किया जाता है, पूरा ये गांधी मैदान देखिए मुसलमान भाइयों के लिए जो है ये खासकर इस नमाज को अदा करने के लिए जो है तैयार किया जाता है।
जी
ईद और बकरीद दो समय में जो होता है ये विशेष तैयारी की जाती है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो है यहाँ पे पहुंचते हैं, उनको लेकर तो विशेष तैयारी होती ही है सुरक्षा की, मगर जो नमाज अदा करने के लिए आते हैं उनकी सुरक्षा गंदगी ना हो, क्योंकि धार्मिक अनुष्ठान है मुसलमान भाइयों के लिए, तो वहाँ पर भी जो कहा जाता है कि एक चीज़ ये होती है कि गंदगी ना हो, तो पूरे गांधी मैदान के तमाम गेट्स को बंद किया गया है।
जी।
बड़ी संख्या में जो है सफाई कर्मी को लगाए गए थे। और यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ कि जो पुलिस की जो तैनाती है, मात्र कुछ गेट्स ही खोले गए हैं और पे हर जगह पर मेटल डिटेक्टर और यानी आपको जांच करे करने के बगैर आपको प्रवेश करने की अनुमति नहीं मिलेगी। तो एक विशेष तैयारी जिला प्रशासन की भी होती है।
हम्म।
और यहाँ पर देखिए बड़ी संख्या में पुलिस के जवान जो हैं यहाँ पर तैनात हैं, जो मुख्यमंत्री के आने के साथ साथ जो है चेकिंग्स भी करते हैं। वैसे तमाम लोग को जो गांधी मैदान में प्रवेश करते हैं, तो बहुत सुंदर व्यवस्था के साथ जो है कि इस बार ईद की नमाज अदा करने की तैयारी गांधी मैदान में की है। और जितने भी मुसलमान भाई है वो यहाँ पे पहुंचने लगे। आठ बजे के करीब जो है इस ईद के नमाज की अदायगी की जाएगी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार उसके बाद जो है तमाम मुसलमान भाइयों को जो है बधाई देंगे, खुद यहाँ पे पहुंच रहे हैं और उनके आने के लिए भी जो है यहाँ पर व्यवस्था पूरी कर ली गई।
हम्म। हम्म।
और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार यहाँ आने के बाद कई जगह, Patna में कई जगहों पर जो है उनका कार्यक्रम है, जहां पे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो है वहां पर जाएंगे और कुछ कुछ प्रसिद्ध लोग, चाहे Patna के कुछ प्रसिद्ध लोग हैं, उन तमाम समाज सेवियों के बीच भी जाएंगे। फुलवारी शरीफ, इमारत शरिया के मुख्य शरीयत, ये तमाम लोगों से उनकी जो मुलाकात होगी, एक संदेश भी वो देते हैं और एक भाईचारा की जो बात होती है उसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का हर साल का जो एक जो तस्वीर दिखता है, जाकर मिलना, लोगों की बधाई देना, सेवैया खाना, वो तमाम चीजें जो है इस बार भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार करने जा रहे हैं।
जी। हम्म।
जी।
बिल्कुल गौतम, बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। और यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन लौटेंगे।